हीमाचल में विधान सभा चुनावों के लिए टिक्टों पर माथा पच्ची शुरू हो गई हैं। भाजपा के अंदर इस बार हीमाचल विधान सभा चुनाव में टिक्टों के एलान से पहले नई नई चीजें देखने को मिल रही हैं। भाजपा हाई कमान ने इसके लिए दिल्ली से हेलिकॉप्टर में मत पेटियां भेजी और वोटिंग के तुरंत बाद वापस दिल्ली मंगवाली। वोटिंग में पार्टी के कारेकारणी सदस्यों और फ्रंटल संगठनों के चुनिंदा पधदिकारियों से उमीद्वारों को लेकर उनकी तीन तीन चोईस पूछी गई। भाजपा हाई कमान ने हिमाचल में मिशन रिपीट का तारगेट रखा है। ये तारगेट रखने से पहले प्रदेश में अलग-अलग लेवल के तीन सर्वे भाजपा ने करवाए। इनमें से पहला सर्वे एक प्राइवेट फर्म से करवाया गया, दूसरा सर्वे पाती न पर जाकर काम किया इस सर्वे की रिपोर्ट एक हफते पहले ही भाजपा हाई कमान के पास पहुंची पार्टी की ओर से करवाए गए इन तीनों सर्वे में अलग-अलग रिपोर्ट आने से कई तरह के कनफ्यूजन खड़े हो गए ऐसे में आखरी मौके पर पार्टी के कारेका परणी सदस्यों और फ्रंटल संगठनों के चुनिंदा पधदिकारियों से उमीद्वारों को लेकर उनकी तीन-तीन चोईस पूछने का फैसला लिया गया भाजपा हाई कमान के पास अलग-अलग लेवल से जो फीडबैक पहुंची है उसमें लोवर हिमाचल के दो दरजन स ज्यादा विधायकों और चार मंत्रियों की रिपोर्ट नेगेटिव है ये फीडबैक विधान सभा लेवल की है और इसके मुताबिक दोबारा टिकट दिये जाने की सूरत में इन नेताओं के जीतने के चांस कम है विधायकों मंत्रियों के इस नेगेटिव फीडबैक के ब मेलोर हिमाचल से जीतने वाले डेड़ दरजन विधायक ऐसे हैं जिनकी जीत का मार्जन 500 से लेकर 2000 वोटों के बीच था पांच साल की एंटी इंकमबेंसी के चलते इन सीटों पर आँख मूंद कर उनी चेहरों को टेकट देने का चांस लेना समझदारी नहीं होगा इन विधायकों के मामूली विनिंग मार्जन और मिशन रिपीट के चलते पाठीन रहते तो एक्स्ट्रा सावधानी बरत रहा है हिमाचल का सियासी रिवाज बदलने निकले भाजपा हाई कमान ने पिछले कुछ महीनों में कॉंग्रेस में काफी तोड फोड की दो कॉंग्रेसी विधायकों के अलावा दो निर्दलिय विधायकों को भी पार्टी में शामिल करवाया गया कॉंग्रेस से कुछ दूसरे नेता भी भाजपा में शामिल हुए इन में से कुछ पार्टी के मौजूदा सिस्टम से नाराज है और किसी भी समय भाजपा को अलविदा कह सकते हैं ऐसे में इन्हें जिस सोच और मन्शा के साथ लाया गया था वो शायद ही पूरी हुई हो दूसरी और इन दल बदलूओं के आने से संबंदित हलके में भाजपा के पूराने कारेकरता भी खुद को ठगा हुआ सा महसूस कर रही है रविवार को करवाए गए गुप्त मतदान में कई सीटों पर भाजपा के पूराने कारेकरताओं ने दो टुक फीडबेक दिया कि दल बदलूओं को टेकट नहीं दिये जाने चाहिए भाजबा ही कमान की ओर से करवाए गए गुप्त मतदान और इसके लिए अपनाई गई प्रक्रियां से खुद पार्टी के ज्यादतर नेता भी भोचक के हैं अमर्जनसी कॉल करके बुलावा मिलने और हेलिकॉप्टर में मत पेटियां आते जाते देख कर उन्हें भी ज्यादा कुछ समझ नहीं आया हिमाचल के पड़ोसी राजियों हर्याना और उत्राखंड में भाजबा सरकार रीपीट करने में सफल रही है हालांकि हिमाचल की परिस्थितियां अलग है इसलिए हाई कमान यहां के मत दाताओं और पाती के धांचे को अलग धंग से समझ रहा है चारों संसदियक शेत्रों में करवाई गई इस वोटिंग में पाती के 3467 पधधिकारियों ने अपना वोट दिया जिला मंडल, प्रदेश मंडल, विभिन मोर्चों के अध्यक्ष, नगर निगम, नगर निकायों के अध्यक्ष और बोडों निगमों के अध्यक्ष उपाध्यक्षों ने पाती प्रतियाशियों को लेकर अपनी 3-3 चॉइस बताई आज दिली में भाजपा की इलेक्शन कमेटी की बैठक में इसको लेकर चर्चा हुई मतदान के दोरान विधान सभावाईज कौन-कौन से नाम टॉप पर आए इसे गुप्त रखा गया है मुमकिन है कि कल यानी 18 अक्तूबर को भाजपा उमीद्वारों की पहली लिस्ट जारी हो जाए बैठक में प्रभारी देविंदर सिंग राणा, भाजपा के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर राजी बिंदल, सत्पाल सत्ती, महा सचिव त्रिलोक कपूर, राकेश जम्वाल, त्रिलोक जम्वाल, राजे संगठन सचिव, पवन राणा और महिला मोर्चा अध्यक्ष रश पश्मी धर सूद भी मौजूद रही